Okay, we uh, before starting the classes we have to discuss on sedition charges against Delhi CM Arvind Kejriwal. Arvind Kejriwal ji के खिलाफ जो चार्जेस लगे हैं और 124 ए के इंडियन पिनल कोड, अभी तक हम सबको मालूम है कि जुलाई में बीएनएस लागू होगी, लेकिन जुलाई तक तो जुडिशरी के सिलेबस में भी आपके आईपीसी आने वाली है और केसेस भी सारे आईपीसी से ही होने वाले हैं, यानी कि आईपीसी अभी डिसकंटिन्यू नहीं हुई है, बीएनएस अभी लागू होगा तब आईपीसी डिसकंटिन्यू होगी, इसलिए अभी तो जो भी केसेस चलेंगे वो सब आईपीसी के अनुसार ही चलेंगे। अब इंडियन पिनल कोड की धारा 124 ए, यानी कि धारा 124 ए, जिसमें प्रावधान दे रखा है कि जो कोई भी देश के विरुद्ध, देश तोड़ने के उद्देश्य से, इंटीग्रिटी के सवाल पर, या फिर देश में गृह युद्ध हो जाए, ऐसा कोई प्रयास करता है तो वो देशद्रोह का दोषी होता है। हालांकि हम सब जान रहे हैं कि देशद्रोह वाले मामले में महाराष्ट्र में उस समय उद्धव ठाकरे की जो सरकार थी और उस उद्धव ठाकरे की सरकार के साथ कांग्रेस और वहाँ एनसीपी साझेदार थी। नवनीत राणा वहाँ हनुमान चालीसा कहने गई थी तो और उनके पति नवनीत राणा और उनके पति हनुमान चालीसा कहने के लिए गए थे तो उनको गिरफ्तार कर लिया गया था और देशद्रोह लगा दिया गया था, यानी कि देश में हनुमान चालीसा कहने पर भी देशद्रोह। अब इतना सारा मामला था तो निश्चित था कि जब कोर्ट में ये केसेस जाएंगे तो कोर्ट को आश्चर्य तो होगा। क्या आश्चर्य होगा? आश्चर्य तो होगा कि भाई कैसे ये लोग डील करते हैं, मतलब ये कोई देश तोड़ने की बात थी क्या? 124 ए जो लगा दिया नवनीत राणा और उनके पति के खिलाफ, ये क्या देश तोड़ने की बात थी क्या? ये आर्म रेवोल्यूशन की बात थी क्या? देश की इंटीग्रिटी और सॉवरेंटी पर खतरा था क्या? लेकिन साहब सरकारों ने लगा दिया। ऐसे ही आपको याद है कि जब मिसयूज़ किए जाते हैं कानूनों के, तो ये भी संभव है कि दोनों तरफ से खेल होता हो। दोनों तरफ से खेल होने का मतलब है, आपको याद है इंदिरा गांधी और संजय गांधी, इनके खिलाफ 1975 से लेकर 77 तक नसबंदी कराना, लोगों के साथ अत्याचार करना, ज़बरदस्ती लोगों को गिरफ्तार करना, लोगों की मारपीट करना, प्रेस पर सेंसर लगा देना और साथ में प्रेस के सेंसर के अलावा हाई कोर्ट के दरवाजे भी, मतलब बिजलियाँ बिजलियाँ काट दी गई थी। तो मुकदमे तो कई एक थे, लेकिन 80 में सरकार इसलिए बन गई थी क्योंकि एक मुकदमा ऐसा भी था जिसमें 4 मुर्गी और 2 अंडे चोरी करने का लगाया गया था। अब देश में जो गंभीर आरोप थे, जो गंभीर अपराध थे, वो तो कुछ देखा नहीं। देश ने देखा कि भाई इंदिरा गांधी के खिलाफ मोरारजी देसाई की सरकार जबरदस्ती का काम कर रही है, 4 मुर्गी 2 अंडे चुराने का मुकदमा लगा दिया।
तो फिर जाहिर सी बात है कि लोगों का रिएक्शन आएगा, क्योंकि भारत सहिष्णु देश है, भारत माफ़ करने वालों का देश है। ये बात उस समय हमको याद भी आ रही है कि उस समय लोगों ने कहा भी था कि भाई ये केसेस लगा दिए जा रहे हैं, ये ठीक नहीं। ऐसे ही नवनीत राणा के खिलाफ लगा दिया गया था, लेकिन अरविंद केजरीवाल के खिलाफ जो मुकदमा लगाया गया वो तो बड़ा गंभीर था, क्योंकि अरविंद केजरीवाल के खिलाफ 124 ए, 131, तीन, पाँच सौ पाँच ए बी आईपीसी के लगाए गए थे। 2019 का मामला है, केस तभी फाइल किया गया था, 2019 का मामला था। पंजाब में वो इलेक्शन करने के लिए गए थे। इलेक्शन के दौरान उन्होंने एक ट्वीट कर दिया था और वो ट्वीट भी कितना खतरनाक था ये सोचने की बात है। ट्वीट में अरविंद केजरीवाल ने ये लिख दिया कि सेना को सशस्त्र विद्रोह कर देना चाहिए और नरेंद्र मोदी जी की सरकार को पलट देना चाहिए। अब आप सोचिए कि ये भारत की जो डेमोक्रेसी है, भारत की डेमोक्रेसी जो संसद में रहती है, संसद के उच्च सदन से यानी कि वो लोअर सदन से, जिसको हम लोग लोकसभा कहते हैं, लोकसभा में सदस्यता से प्रधानमंत्री चुना जाता है, सरकार चुनी जाती है। यानी कि हमने चुना सदस्य, सदस्यों की मेजोरिटी, मेजोरिटी ने प्रधानमंत्री चुन लिया। ये basic of the basic structure है भारत का। अगर बेसिक स्ट्रक्चर की बात करते हैं, कानून की बात करते हैं, तो उससे भी ज़्यादा खतरनाक if there is any basic structure, that is basic of the basic structure is the democracy, that the people of India, we the people of India, whoever is choosing our representation in parliament through our vote. ये हमको अधिकार संविधान ने दे रखा है कि भाई हमारी सॉवरेंटी, तो सॉवरेन कौन है? हम भारत के लोग। तो हम भारत के लोग सॉवरेंटी कैसे करेंगे? तो हम चुनकर सरकार भेजेंगे और पार्लियामेंट को पावर देंगे। तो सॉवरेंटी पार्लियामेंट के थ्रू इंजॉय की जाती है। सोल सॉवरेन के रूप में हम राष्ट्रपति को कहते हैं। लेकिन यहाँ पर अरविंद केजरीवाल जी जब ये कह रहे हैं, जब उन्होंने ये कह दिया कि नहीं ये जो मामला है, इस मामले में अरविंद मतलब मोदी जी की सरकार गिराना चाहिए और मोदी जी की सरकार गिराने के लिए फोर्स को म्यूटनी कर देनी चाहिए, रिवोल्ट कर देना चाहिए। आप सोचते हैं कि फोर्स को म्यूटनी या रिवोल्ट, क्या ये पाकिस्तान है क्या? क्योंकि अरविंद केजरीवाल तो उधर से बहुत प्रभावित रहते हैं, इसलिए मुझे लगता है कि वो पाकिस्तान सोचकर कि उनको लग रहा होगा कि नहीं पाकिस्तान में जैसे सेना परिवर्तन कर देती है तो सेना परिवर्तन कर दे और सेना कब्जा कर ले। ये प्रकरण कोई पहली बार नहीं आया, अरविंद केजरीवाल कह रहे हैं। ये सेम मामला सैम मानेकशॉ के समय पर भी आया था, जब इंदिरा गांधी ने इमरजेंसी लगा दी थी। इमरजेंसी के समय, इमरजेंसी से पहले, जस्ट पहले ये बात आ रही थी कि सैम मानेकशॉ को उकसाया जा रहा था कि इंदिरा गांधी की सरकार को गिरा दो और गिराकर यहाँ पर सेना का शासन लगा दो। सैम मानेकशॉ को इंदिरा गांधी ने बुलाया और उनसे पूछा, तो सैम मानेकशॉ ने उस समय ये कहा था, वो भारत के उस समय आर्मी चीफ हुआ करते थे। उन्होंने कहा कि हमारी कोई पॉलिटिकल एम्बिशन नहीं और हम ये कर नहीं सकते, डेमोक्रेसी भारत में है, भारत की डेमोक्रेसी पार्लियामेंट के थ्रू चलती है, सेना को ऐसा कोई अधिकार नहीं कि वो गिरा दे। हाँ, मसल पावर तो सेना के पास होती है, वो कहीं की भी सेना हो सकती है, उसके बाद मसल पावर होती है। और सदैव से आजकल तो गृह मंत्री के द्वारा ये कहा जाता है गृह मंत्री प्रधानमंत्री के पीछे पड़ा रहता है या फिर गृह मंत्री मुख्यमंत्री के पीछे पड़ा रहता है, और वो गृह मंत्री जितनी मूवी फिल्में चलती हैं गृह मंत्री पलट देते हैं। लेकिन आप अगर एंशिएंट काल से देखेंगे तो जो सेना प्रमुख होता था, सेना प्रमुख ही सत्ता परिवर्तन करता था। ये पुष्यमित्र शुंग उसका इलस्ट्रेशन है, उसने बृहद्रथ को मारकर खुद बैठ गया था, वो सेना प्रमुख था। तो कुल मिलाकर उस बात को, और ये बात पूरी की पूरी चरितार्थ इस्लामिक कानूनों में होती है, इस्लामिक शासन जहां पर चलता है वहां पर वो सेना प्रमुख को बड़ा अंडर कंट्रोल रखते हैं। लेकिन हिंदुस्तान के अंदर एक आध प्रकरण छोड़कर कभी ऐसा हमने सुना नहीं, ऐसा देखा भी नहीं गया। पर होता तो है, तो लोग आवाहन करते ही हैं, सेना को भड़काते हैं। अरविंद केजरीवाल सेना को भड़का रहे थे। आप सोचोगे भारत की डेमोक्रेसी खत्म हो जाए और भारत की डेमोक्रेसी खत्म होकर सेना यहां शासन करने लगे, जैसे थाईलैंड में करती है, जैसे पाकिस्तान में करती है। तो थाईलैंड पाकिस्तान के हाल तो हमने सबने देखे होंगे क्या है। पाकिस्तान की जो दुर्दशा है, उस दुर्दशा का कारण ही है कि कभी अयूब खान ने सेना पलट दी, तो कभी याह्या खान ने पलट दी, तो कभी इन्होंने पलट दी, तो कभी उन्होंने, ये सब चलता है। कुल मिलाकर अरविंद केजरीवाल देश को भड़काने के लिए, देश की सॉवरेंटी को खतरे में डालते हुए, सरकार चुनी हुई सरकार को पदच्युत उसकी सत्ता से हटाने के लिए, देश में गृहयुद्ध के लिए एक ट्वीट करते हैं। उस ट्वीट का मुकदमा फाइल होता है। हालांकि वो जो मुकदमा फाइल हुआ वो पठानकोट के एक कोर्ट में फाइल होता है, जुडिशियल मजिस्ट्रेट के कोर्ट में। जुडिशियल मजिस्ट्रेट की कोर्ट में जिस समय वो फाइल होता है, मुकदमा चल रहा है, जुडिशियल मजिस्ट्रेट उसको डिसमिस कर देता है जून 2023 में, जनवरी 2023 में। मुकदमा तो तब से चल रहा है, जनवरी 2023 में वो डिसमिस कर देता है। क्या कहता है? कहता यह है कि सुप्रीम कोर्ट ने जब तक इस पर से इस पर जो जो वैन लगा हुआ है या जो जिस जिसको स्टे कर रखा है, जब तक सुप्रीम कोर्ट उस पर कोई एक्शन नहीं लेता, उसको खोलता नहीं है, तब तक हम इसकी सुनवाई कैसे करें। ऑनरेबल चीफ जस्टिस उस समय हुआ करते थे एन वी रमना, उनके साथ थे honourable justice Suryakant, honourable justice Hima Kohli. तीन जजेस की बेंच थी। 124 ए की सुनवाई चल रही थी और 124 ए की सुनवाई के दौरान इन्होंने कहा कि भाई एक सौ बावन साल पुराना ये कानून है और इस कानून की जो जो प्रासंगिकता है वो ये है कि आजकल तो हमारे देश में हनुमान चालीसा करने पर भी ये लगा दिया जाता है।
यानी कि इस कानून को तब तक स्टे कर दिया जाता है। केंद्र सरकार ने उस समय कहा था कि आप, हम जो है इस पर विचार करेंगे, तो सुप्रीम कोर्ट ने उस समय कहा कि तुम उस पर विचार करोगे तो फिर एक काम करते हैं, जब तक इसका कोई ऑल्टरनेट सही सोल्यूशन नहीं निकलता then we are staying it till that. तो तब तक के लिए हम स्टे कर देते हैं। साइटेशन का नाम 2022 का ये ऑर्डर है, एस जी वोमवटके केरे, S G Vombatkere versus Union of India, 2022 SCC में इसको रिपोर्ट किया गया था। अब जब वो स्टे हो गया कि अभी 124 का कोई केस नहीं फाइल हो सकता, तो जो 100, अच्छा इसके साथ केवल इतना ही नहीं किया था, सुप्रीम कोर्ट ने इसको स्टे करते समय यह भी कहा था कि जिन जो लोग भी 124 ए में जेल में हैं, यानी कि देशद्रोह के मामले में जेल में हैं, चूंकि 124 ए इस समय इनऑपरेटिव कर दिया गया है, इसलिए they can approach to the court to get the bail, यानी कि वो बेल ले सकते हैं और उनकी सुनवाई तब तक तब शुरू होगी जब 124 ए पर केंद्र सरकार कोई काम कर लेगी। केंद्र सरकार ने पूरा का पूरा आईपीसी बदल दिया, बीएनएस बना लिया, यानी कि भारतीय न्याय संहिता। भारतीय जो 124 ए आज का है वो भारतीय न्याय संहिता का एक सौ बावन है, हालांकि देशद्रोह शब्द नहीं है, क्योंकि भारत में अर्बन नक्सल्स का ये कहना था, भारत में जो पढ़ा लिखा बुद्धिजीवी वर्ग अपने आप को कहता है, उसका कहना था 124 ए जो जोड़ी गई थी कॉन्स्टिट्यूशन आईपीसी में, तो वो तिलक को गिरफ्तार करने के लिए जोड़ी गई थी, स्वतंत्रता सेनानियों के लिए जोड़ी गई थी। <laughs> और आज आप स्वतंत्रता सेनानियों को भी अंदर कर रहे हैं, ये ये इनका आरोप था। हालांकि मैं उस आरोप से बिल्कुल सहमत नहीं हूँ। क्यों? क्योंकि उस समय पर, पर शासन था, आज स्वशासन है, स्वशासन में ऐसा नहीं सोचना चाहिए। तो सवाल यहाँ पर पैदा होता है कि 124 कैपिटल ए का जो केस ऑनरेबल कोर्ट में फाइल हुआ, कोर्ट ने उसको डिसमिस कर दिया, इसकी अपील एडिशनल सेशन जज के पास गई, एडिशनल सेशन जज ने भी उसको डिसमिस कर दिया, तो ऑनरेबल हाई कोर्ट पहुंचे। ऑनरेबल हाई कोर्ट में यह कहा गया कि भाई सेशन जज को या नीचे जो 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 ट्रायल मजिस्ट्रेट, ट्रायल कोर्ट है या कॉग्निजेंस मजिस्ट्रेट है, उसको आदेश किया जाए कि देशद्रोह का मुकदमा चलाया जाए। इसके अतिरिक्त उन्होंने जो दोनों चीजें डिसमिस कर दी, सेक्शन 131 का भी तो केस फाइल हो सकता है। सेक्शन 131 पर क्या उन्होंने ध्यान नहीं दिया। 124 ए के मुकदमे के बारे में मान सकते हैं कि ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने स्टे कर रखा है, लेकिन 131 जो कहता है कि सेना में विद्रोह पैदा करना हो तो 131 का तो केस चल सकता है, जबकि मैजिस्ट्रेट ने पूरा केस डिसमिस कर दिया 124 ए के आधार पर। तो 124 ए इनऑपरेटिव थी, उसको अलग रख देते, लेकिन कहते कि 131 का केस तो चल सकता है, क्योंकि सेना में विद्रोह करने की तो कानून अभी है कि अगर आप विद्रोह करना चाहते हैं, सेना को विद्रोही बनाना चाहते हैं, सेना में फूट डालना चाहते हैं, सेना के बीच में कुछ कुछ मिसअंडरस्टैंडिंग पैदा करते हैं, तो 131 का मुकदमा आज भी होता है और कानून है।
हाई कोर्ट ने आज इस बात को सुना और सुनने के बाद हाई कोर्ट ने यह कहा कि नहीं, जब इसको हम फिलहाल स्टे, मतलब केस जो जो हाई कोर्ट में अपील गई थी डिसमिसल के खिलाफ सेशन कोर्ट के, उस डिसमिसल पर हाई कोर्ट ने यह कह दिया कि जब तक सुप्रीम कोर्ट इसको आगे नहीं बढ़ाता या सुप्रीम कोर्ट इसको स्टे हटाता नहीं है, तब तक 124 का केस नहीं हो सकता। और ये काम करते हैं, तारीख डाल देते हैं। अब सुप्रीम कोर्ट ने तो likely to be permanent stay कर रखा, लेकिन जब केंद्र सरकार ने नोटिफिकेशन कर दिया कि जुलाई 2024 से बीएनएस लागू हो जाएगा, भारतीय न्याय संहिता, तो भारतीय न्याय संहिता की धारा एक सौ बावन तो है और वो बिल्कुल वैसी है जैसी सेडिशन है, केवल सेडिशन शब्द नहीं, देशद्रोह शब्द नहीं है। लेकिन अगर कोई सशस्त्र विद्रोह करने की कोशिश करता है, अगर कोई व्यक्ति हमारे देश के अंदर कुछ गड़बड़ इस प्रकार की करता है, सेना के अंदर गड़बड़ी करता है, चुनी हुई सरकारों को जबरदस्ती देशद्रोह भड़काकर लोगों को जमीन पर उतारना चाहता है या कुछ इस प्रकार का काम करना चाहता है, तो फिर ऐसी परिस्थिति में एक सौ बावन की कार्रवाई होगी। जैसे वो कहता है, कहता है कि जो जानबूझकर एक उद्देश्य के साथ शब्दों से भाषण देकर, लिखकर, कोई निशान बनाकर, विजिबल रिप्रेजेंटेशन करके, कुछ दिखाकर, इलेक्शन कम्युनिकेशन, इलेक्ट्रॉनिक कम्युनिकेशन के माध्यम से या फाइनेंशियल मीन के माध्यम से कोई किसी को एक्साइट करता है, एक्साइट करने का अटेम्प्ट करता है, सिसेशन यानी कि कुछ हिस्सों को तोड़ने का प्रयास करता है, आर्म रेबेलियन की बात करता है, सबवर्सिव एक्टिविटीज करता है, इनकरेज करता है कि लोग सेपरेटिस्ट हो जाएं, देश के विरुद्ध चले जाएं, सॉवरेंटी को खतरा पैदा करता है, भारत की अक्षुण्णता को खतरा पैदा करता है, या इसी प्रकार का कोई अपराध कमिट करता है या करने का प्रयास करता है, तो फिर धारा एक सौ बावन का दोषी होगा। ऐसी परिस्थिति में उम्र कैद या फिर उम्र कैद और जुर्माना और या फिर कम से कम सात साल की सजा, ये प्रावधान एक सौ बावन में कर दिया गया है। तो जब ये कहा, जब एक सौ चौबीस एक को अब करना क्या है भाई, जब नई संहिता बन गई है तो एक सौ चौबीस एक का कोई मतलब नहीं होता क्योंकि वो संहिता ही जा रही है। तो सुप्रीम कोर्ट ने क्या किया, पीछे honourable justice Chandrachud chief justice बन गए और ऑनरेबल जस्टिस चंद्रचूड़ ने एक नया काम कर दिया। उन्होंने कहा कि भाई तीन जजेस की बेंच इसकी सुनवाई नहीं कर सकती क्योंकि केदारनाथ का ऑलरेडी पांच जजेस की बेंच का जजमेंट है और वो एक सौ चौबीस को जस्टिफाई कर चुका है, तो कम से कम पांच जजेस की बेंच और नहीं तो उससे बड़ी बेंच होनी चाहिए। यानी कि अगर केदारनाथ के जजमेंट को वेरीफाई करना है तो पांच जजेस की बेंच होनी चाहिए, और अगर उसको पलटना है और उसमें भी कुछ खामियां लगती हैं तो फिर कम से कम सात जजों की बेंच होनी चाहिए।
इसलिए उन्होंने कहा कि हम इस पर पांच जजों की बेंच बनाना चाहते हैं। ये पांच जजों की बेंच में जाएगा, चीफ जस्टिस उसकी अध्यक्षता करेंगे और पांच जजों की बेंच इसकी सुनवाई करेगा। अब वो पांच जजों की बेंच के हिसाब से उसकी प्लीडिंग होगी, उसकी कॉपीज ट्रांसफर होंगी, दोनों अपना एक्सचेंज करेंगे, कुछ डॉक्यूमेंट एक्सचेंज करेंगे, कुछ अपलोडिंग होगी, सब कुछ। लेकिन ये जब तक मुझे लगता है हो पाएगा तब तक बीएनएस आ जाएगा एग्जिस्टेंस में। अब बीएनएस के सामने एक नई समस्या फंसेगी। बीएनएस के सामने आर्टिकल 20 फंस जाएगा। आर्टिकल 20 ये कहता है कि किसी भी व्यक्ति को जो अभियुक्त है उसको कानून लागू होने से पहले की सजा का मुकदमा नहीं चलाया जा सकता। अब कानून लागू होगा जुलाई 2024 में, बीएनएस सेक्शन 152 लग सकता है क्या? सेक्शन 124 कैपिटल ए जब तक जस्टिफाई ना कर दिया जाए तब तक स्टेड है। केजरीवाल के प्राण बच गए और ये कहते हुए ऑनरेबल हाई कोर्ट ने केजरीवाल के मामले में अभी फिलहाल एडजर्नमेंट दे दिया है। याद रखिएगा, स्टे नहीं दिया, ये भी याद रखिएगा केस चालू नहीं किया, ये भी याद रखिएगा केजरीवाल जी को कोई रिलीफ नहीं मिली, लेकिन देशद्रोह का मामला बनता है ये नहीं बनता है, ये किसी कोर्ट ने नहीं कहा, ना ही ट्रायल को, ना, ना ही कॉग्निजेंस टेकिंग मजिस्ट्रेट ने कहा, ना ही सेशन कोर्ट ने कहा और ना ही हाई कोर्ट ने कहा। क्योंकि भाई आर्म रेवोल्यूशन, आर्मी को भड़काना, आर्मी में विद्रोह पैदा करना, आर्मी से ये कह देना कि देश पर कब्जा कर लो, आर्मी से ये कह देना मोदी जी को हटाकर आप बैठ जाइए, आर्मी से और लोगों से ये कह देना कि मोदी जी की सरकार को हटाना है, उनको उठाकर नीचे पटक दो, कुछ ऐसा स्टेटमेंट, तो ये तो 124 ए का केस बनता है, क्योंकि आप तो पूरे देश को ही धत्ता बताना चाहते हैं। और 124 ए का अगर केस बनता है, 124 कैपिटल ए का, 124 कैपिटल ए का, तो फिर मुझे लगता है कि जेल भी जाएंगे। पहले से शराब घोटाला, ईडी, ईडी का सम्मन मामला, एक वो के कविता वाले के साथ अटैच होना, अभी अमानतुल्लाह वाले मामले के साथ अटैच होना, केजरीवाल की मुसीबतें कम नहीं होती। लेकिन सुप्रीम कोर्ट के चूंकि स्टे है 124 ए, मतलब इनऑपरेटिव है, इसलिए प्राण बच गए। मैंने सोचा कि एनालिसिस करके आपको बताया जाए कि आखिर 124, क्योंकि ये ऐसे भी आ सकता है 124 कैपिटल ए का, 124 कैपिटल ए वर्सेस 152 BNS, 124 capital A IPC बनाम 152 बीएनएस। और ये भी आ सकता है कि भाई पुराने वाले जो केसेस चल रहे हैं बीएनएस लागू होने के बाद क्या होगा।
ये भी आ सकता है कि बीएनएस में अगर समतुल्य धारा है तो क्या पुराने वाले केस जो कंटिन्यू है वो नई, नए नए उससे होंगे? याद रखिएगा, नहीं होंगे। नए वाले का कानून का नियम यह है कि जिस दिन कानून लागू हुआ उसके बाद जो अपराध हुए होंगे उस पर वो लगेगा। लेकिन साथ में ये भी कानून है कि उससे पहले जो अपराध किए हैं वो उस समय जो कानून एग्जिस्टेंस में था उसके अनुसार केस होगा। यानी कि अगर अरविंद केजरीवाल जी के खिलाफ केस करना है तो 124 कैपिटल ए का ही केस होगा और 124 कैपिटल ए के केस में सुप्रीम कोर्ट को संज्ञान लेकर यह बताना पड़ेगा कि ये वेरीफाइड है कि नहीं वेरीफाइड है, ये जस्टिफाइड है कि नहीं है, क्योंकि अभी तक केदारनाथ का जजमेंट है उन्नीस सौ बासठ का, जिसमें देशद्रोह के मामले को जस्टिफाई किया गया है, क्योंकि उस समय भी लोग यही कह के सुप्रीम कोर्ट गए थे कि राइट, फंडामेंटल राइट है right to speech and expression. अब जब किसी को फंडामेंटल राइट है बोलना बोलना और, और इंप्रेशन देना, तो फिर आप 124 कैपिटल ए उसका विरोध करता है और फंडामेंटल राइट को का उल्लंघन करता है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा था नहीं, ऐसा नहीं करता, आपको बोलने का अधिकार है लेकिन एक लिमिट के अंदर है, वो लिमिट अगर क्रॉस करोगे तो फिर भाई आपके खिलाफ लॉ एंड ऑर्डर का मुकदमा होना ही है। और देश, देश में अगर आप विद्रोह फैलाने की कोशिश करेंगे, सरकार चुनी हुई सरकार सिस्टम को हिलाने की कोशिश करेंगे, तो फिर भाई आपके खिलाफ केस बनता है। अब यही केदारनाथ का जजमेंट इस समय आड़े सुप्रीम कोर्ट के आ रहा है, स्टे तो हो गया, लेकिन केदारनाथ के जजमेंट को पलटने के लिए कम से कम सात जजेस की बेंच चाहिए। कब बनाएगी, कब करेगी, तब तक के लिए केजरीवाल जी जैसे जितने भी देश में देशद्रोह के मुकदमा झेल रहे लोग हैं उन सबको रिलीफ मिल ही गई। लेकिन केजरीवाल जी के कारनामे सुन सुनकर ऐसा लगता है कि बड़े महान व्यक्ति हैं और कितनी गहराई से ट्वीट करते हैं, बयान देते हैं। अभी अभी वो ट्वीट के मामले में ही सुप्रीम कोर्ट से माफ़ी मांग रहे हैं। उन्होंने भारतीय जनता पार्टी को के खिलाफ को ट्वीट कर दिया था, प्रधानमंत्री जी के खिलाफ को ट्वीट कर दिया था, सरकारी पॉलिसीज़ के खिलाफ को ट्वीट कर दिया था। वो केस में अभी वो माफ़ी मांग कर आए हैं, सुप्रीम कोर्ट में माफ़ी उन्होंने मांगी है। आगे क्या होगा, जब इस पर कोई बात आएगी तब हम लोग चर्चा करेंगे, लेकिन अभी मैंने एनालिसिस करने की कोशिश की है।